salman khan ने किस फिल्म में वजन बढ़ाने के लिए आइसक्रीम खाई? किस मूवी के कैरेक्टर में ढलने के लिए salman ने बेशुमार रोटियां पचाईं? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। salman khan ने सुल्तान मूवी के कुछ सीन के लिए अपना वजन बढ़ाया और इसके लिए उन्होंने नायाब तरीका अपनाया। कहते हैं salman khan सेट पर जब भी पहुंचते तो आइसक्रीम खाना शुरू कर देते। उन्हें यह सलाह एक डाइटिशियन ने दी थी ताकि रेसलर के कैरेक्टर में फिट दिखने के लिए वो मोटे हो सकें और स्क्रीन पर वैसे ही लगें। salman ने इस सलाह को माना और जरूरत से ज्यादा आइसक्रीम भी खाई। उन दिनों गर्मियां हुआ करती थीं, इसलिए salman के लिए ये ज्यादा मुश्किल भरा नहीं रहा, मगर जिस तरह उन्होंने खुद को किरदार के लिए तैयार किया उसकी हर किसी ने तारीफ की। salman khan ने साजन फिल्म के लिए जो परिश्रम किया उसे सुनकर फिल्म इंडस्ट्री तारीफ किए बगैर नहीं रह सकती। खुलासे के मुताबिक salman khan साजन मूवी के लिए एक बार में 30 से 35 रोटियां खा जाते थे। ऐसा उन्होंने किया था वजन बढ़ाने के लिए। salman ने इस बारे में बताया, मैं बहुत पतला था तो वेट गेन करना था, इसलिए मैं खूब खाता था। वजन बढ़ाने के लिए 30-30 रोटियां और बहुत सारा राजमा और उसके बाद चावल। पता नहीं कहाँ जाता था वो, लेकिन आज की तारीख में मैं इतना एक सप्ताह में भी नहीं खाता हूँ। साजन मूवी साल 1991 में आई थी। बताते उस वक्त salman बेहद दुबले हुआ करते थे। salman khan ने मैंने प्यार किया मूवी के लिए भी ऐसा ही तरीका अपनाया था ताकि वो मोटे हो सकें। बताते हैं कि इस फिल्म के लिए salman khan ने केले का नुस्खा अपनाया। वो सेट पर एक बार में दर्जनों केले ले जाते थे और कई बार तो शूटिंग पर ब्रेक मिलते ही केले से भूख मिटाते थे। उन दिनों salman को जरूरत से ज्यादा वजन बढ़ाने के लिए कहा गया था। सूरज बड़जात्या ने इसे लेकर बताया, असल में salman khan ने गाने में ग्रे कलर का सूट पहना था। salman तब बहुत दुबले पतले हुआ करते थे, खासकर उनकी टांगें बहुत पतली थीं। सेट पर तेज हवा चल रही थी, जिस कारण ढीली ढाली पैंट हवा में लहरा रही थी। हालांकि कहते कि salman का यह तरीका काम नहीं आया, फिर उन्हें मोटा दिखाने के लिए अलग ट्रिक निकाली गई थी। salman khan ने जितनी मेहनत वजन बढ़ाने में की, उतना ही पसीना घटाने में की है। कैट के साथ टाइगर जिंदा है मूवी में दिखने के लिए salman ने चार-चार घंटे जिम में गुजार दिए। salman ने इस किस्से को शेयर करते हुए कहा, वजन बढ़ाना और फिर घटाना बेहद कष्टकारी है। सुल्तान में मेरा वजन 96 किलो था, मैंने 18 से 20 किलो वजन घटाया। मैं फिल्म टाइगर जिंदा है के लिए तैयारी कर रहा था। दोस्तों, salman khan के इस डेडिकेशन पर आप क्या सोचते हैं? साथ ही रोटी और केले से वजन बढ़ाने वाले प्रयोग को आप फनी मानते हैं या सही तरीका? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।